किस्मत मौका देती है पर मेहनत चौंका देती है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Business blinker के एक और नए वीडियो में, जहां मिलेगी आपको एक और नए business idea की पूरी जानकारी। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही कॉमन और हर जगह यूज होने वाले प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग से लेकर मार्केटिंग और प्रॉफिट मार्जिन के बारे में बात करेंगे।
Hello guys, welcome to our YouTube channel Business Blinker. करना हो नया business या फिर बढ़ानी हो अपने business की रफ्तार तो SUBSCRIBE करें हमारे YouTube चैनल Business blinker को।
आज हम जिस प्रोडक्ट की बात करेंगे उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल हर घर, ऑफिस, शॉप एवं बाकी जगहों पर किया जाता है। यह प्रोडक्ट छोटा है लेकिन इस्तेमाल और खपत बहुत ज़्यादा है। हम बात कर रहे हैं rubber band की। जी हाँ, rubber band जिसका इस्तेमाल नोट के बंडल को बांधने, मिठाई के पैकेट को बांधने और अन्य कामों में लाया जाता है। आज की इस वीडियो में हम rubber band के डिफरेंट टाइप्स और उसकी मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है उसके बारे में विस्तार से जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Rubber band का business बहुत ही कम पूंजी में एक पार्ट टाइम business के रूप में भी शुरू किया जा सकता है। Rubber band के business को तीन तरीके से शुरू किया जा सकता है। पहला, पूरी तरह से तैयार rubber band को खरीद कर मार्केट में सप्लाई किया जा सकता है। दूसरा, rubber band कटिंग मशीन खरीद कर घर में खुद से rubber band तैयार किया जा सकता है और फिर मार्केट में सप्लाई किया जाए। तीसरा, rubber band manufacturing का कंप्लीट सेटअप लगाया जा सकता है। तो आइए अब एक एक कर इन सभी तीनों तरीकों के बारे में जानते हैं। इस business को समझते हैं कि इनमें कितना इन्वेस्टमेंट है और इसमें प्रॉफिट मार्जिन क्या है। पहला तरीका एक ट्रेडिंग business का है, जिसमें हम किसी कंपनी से माल को उठाते हैं और फिर अपने एरिया और नेटवर्क के हिसाब से माल को सप्लाई कर देते हैं। Rubber band के business में ट्रेडिंग करने से पहले हमें जिन बातों का ध्यान देना चाहिए वह यह है कि आप जिस एरिया में काम कर रहे हैं वहाँ कौन सी क्वालिटी चल रही है और कौन लोग इसका इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे होते हैं। अगर आप एक बार इन चीज़ों की जानकारी इकट्ठा कर लें तो आपको अपने प्रोडक्ट को बेचने में आसानी होगी। आप अपने प्रोडक्ट को ज़्यादातर होलसेलर दुकानों में सप्लाई करने की कोशिश करें, जिससे आपको business करने में आसानी होगी। होलसेलर दुकानों के अलावा मिठाई की दुकानों पर व उन दुकानों पर आपके माल आसानी से बिक जाएंगे जहां पैकेजिंग से संबंधित काम होती है। अब बात करते हैं माल कहां से लें, कितना लें और कितना कमाई होगा। Rubber band मार्केट में वज़न के हिसाब से मिलता है, अलग-अलग क्वालिटी के अलग-अलग रेट होते हैं। Rubber band सौ रुपये के जी के हिसाब से मार्केट में मिलनी शुरू हो जाती है और क्वालिटी के हिसाब से रेट बढ़ते चली जाती है, जो कि साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये प्रति केजी तक होता है।
रेट में अंतर इसलिए आता है क्योंकि उसमें यूज़ होने वाले रबर ट्यूब्स की क्वालिटी अलग होती है। rubber band खरीदने के लिए आप नई दिल्ली के सदर बाज़ार घूम सकते हैं, जहां आपको रेट और क्वालिटी की जानकारी मिलेगी। साथ ही आपको इस business को समझने का भी मौका मिलेगा। इसके अलावा आप कोलकाता या फिर अपने किसी नज़दीकी rubber band फैक्ट्री से भी माल उठाकर अपना business शुरू कर सकते हैं। इस business को आप अपने बजट के अनुसार शुरू कर सकते हैं। आप चाहे तो दस हज़ार से भी इस business को शुरू कर सकते हैं। अब हम rubber band से जुड़े business की दूसरी टाइप के बारे में बात करते हैं। दूसरा तरीका एक लघु उद्योग का है, जिसे आप अपने घर से शुरू कर सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं। इसके लिए आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उन सभी के बारे में हम आज जानेंगे। पहला, rubber band कटिंग मशीन, दूसरा इलेक्ट्रिसिटी, तीसरा raw material for rubber band, चौथा पैकेजिंग मटेरियल। इन सभी के मदद से हम अपने घर पर rubber band को तैयार कर सकते हैं और मार्केट में तैयार प्रोडक्ट को बेच सकते हैं। Rubber band cutting machine market में तीस हज़ार रुपये से मिलना शुरू हो जाता है। इस मशीन को बिजली की ज़रूरत होती है। इसका इस्तेमाल बहुत ही आसानी से होता है। मशीन के एक साइड से रॉ मटेरियल डालिए और दूसरी साइड से तैयार माल निकलना शुरू हो जाता है। अब बस तैयार माल को पैक कर उसे आप अपने हिसाब से बेच सकते हैं। rubber band मार्केट में किलो के हिसाब से बिकता है तो उसी हिसाब से उसकी पैकेजिंग भी की जाती है। पैकेजिंग में आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहला यह कि बिना कोई ब्रांड नेम के एक प्लेन बैग में पैकिंग करें या फिर अपने ब्रांड नेम से पॉली बैग प्रिंट करवाकर उसमें पैकिंग करें। और rubber band के लिए रॉ मटेरियल के रूप में रबर ट्यूब का उपयोग होता है, जो अलग-अलग कलर और अलग-अलग क्वालिटी में आता है। रबर ट्यूब मार्केट में मीटर के हिसाब से मिलता है और यह पचास रुपये मीटर से मिलना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से हम अपने घर में rubber band की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर सकते हैं और इस व्यापार को और बढ़ाकर कर सकते हैं। rubber band manufacturing करने का तीसरा टाइप यह है कि इस business का कंप्लीट सेटअप लगाया जाए, जिसमें रबर ट्यूब की मैन्युफैक्चरिंग से लेकर कटिंग तक का प्रोसेस शामिल होता है, जिसे हम rubber band making business के सेकेंड पार्ट में जानेंगे। चलिए इस business के कुछ बेसिक और मुनाफे के बारे में जानते हैं। rubber band के business में अपने प्रॉफिट मार्जिन का बढ़ाना है तो आपको कोशिश यह करना होगा कि आप अपने प्रोडक्ट को क्वांटिटी में सेल कर रहे हों, जिससे आपको अच्छा फ़ायदा पहुंचता है। पर केजी rubber band में आपको आसानी से 15 से 20 परसेंट की प्रॉफिट मार्जिन रखकर आप होलसेलर को दे सकते हैं। और अगर आप रिटेल काउंटर पर सप्लाई कर रहे हैं तो आसानी से 30 से 40 प्रतिशत का मुनाफा कमाया जा सकता है। इस हिसाब से आप अपने रॉ मटेरियल में इन्वेस्टमेंट का 20 प्रतिशत आसानी से प्रॉफिट के रूप में कमा सकते हैं, चाहे स्थिति कैसी भी हो।
तो यह business हर तरीके से फ़ायदेमंद है। आप इस business को अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं। तो देर किस बात की, अभी से शुरू कर दें। Thank you for watching the video. हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और हाँ, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हाँ, हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।